सो गाई सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दे क्योंकि मैं आज आपके शाओमी के लिए लेगा हूँ बहुत ही अच्छा गूड नियूस मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगे एंड्रोइड 9.0 पाइक आपडेट आपको कौन से कौन से डिवाइस में आपको र सबसे पहले तो Redmi Note 5 Pro हो जाई ये खुश क्योंकि आपके लिए लेके आया हूँ मैं बहुत ही अच्छा गूड नियूस आपके डिवाइस के लिए जल्दी आने वाला है एंड्रोइड 9.0 पाइक आपडेट जो चाइना पे लॉंच हुआ था Redmi Note 5 के नाम से ये जो नियूस है आपको यहाँ पर XDA पे या gadget 360 या Redmi के official form app पे जो Chinese form app होता है उसमें आपको एक news देखने को मिल जाता है जो पूरा officially confirm हो चुका है इन तीन डिवाइस में आपको Android 9.0 पाइक आपडेट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर Redmi Y2 को आपको यहाँ पर पाइक आपडेट देख Android 9.0 पाइक आपडेट देखने को मिल जाएगा Redmi Note 5 Pro, Redmi Note 6 Pro और यहाँ पर Redmi Y2 इन तीन डिवाइस में आपको काफी चालती है पर एक से दो माहिने के अंदर आपको यहाँ पर Android 9.0 पाइक आपडेट देखने को मिल जाएगा जो काफी अचा बात है आप यहाँ पर पेशेंस आपको Android 9.0 पाइक आपडेट आपको जरूर मिलेगा Redmi Note 5 Pro, Redmi Y2 and Redmi Note 6 Pro इन तीन डिवाइस में आपको कंफर्म लिए आपको Android 9.0 पाइक आपडेट मिल जाएगा तो एक से दो माहिने के अंदर आपको यहाँ पर इन तीन डिवाइस में आपको Android 9.0 पाइक आपडेट जरूर देखने को मिल जाएगा आप यहाँ पर आपका पेशेंस रखिए आप ज़्यादा जल्दपाजी मत कीजिए कि आज देदे कल देदे ऐसा कुछ नहीं है आपको यहाँ पर कोडिंग हो जाने के बाद Android 9.0 पाइक का कोडिंग हो जाने के बाद MIUI का जरूर में उसमें इसके साथ सो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद आपका लिन शुब हो